Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी। कह रहा है कि water flows out through a circular pipe whose internal diameter is two centimetre. देखिए ये जो पाइप है इसमें से वाटर फ्लो कर रहा है, ठीक है, सर्कुलर पाइप है और इसका इंटरनल डायमीटर दे दिया है टू सेंटीमीटर। अब ये फ्लो करके क्या हो रहा है, किस रेट से गिर रहा है ये भी दिया हुआ है, at the rate of six metre per second. कह रहा है कि इसका रेट दिया हुआ है वाटर का इसमें गिरने का, वो दे दिया है सिक्स मीटर पर सेकेंड। कहने का मतलब ये है कि यदि मैं यहाँ से और मान लीजिए कि यहाँ तक, यदि मैं यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ से और यहाँ तक यदि मैं मानूं कि सिक्स मीटर है, मतलब कि सिक्स मीटर मतलब कितना हो गया सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर। तो यहाँ पर जो रेट देने का मतलब यह है कि सिक्स मीटर पर सेकेंड ये वाटर जो है फ्लो कर जा रहा है इसमें, मतलब कि एक सेकेंड में, एक सेकेंड में ये जो सिक्स मीटर लेंथ का जो पाइप में वाटर होगा वह एक सेकेंड में वो इसमें गिर जा रहा है, मतलब कि इस सिलेंडर में फ्लो कर जा रहा है। ये दिया हुआ है रेट। अच्छा, into a cylindrical tank the radius of whose base is sixty centimetre. अब इसका रेडियस दे दिया, इसके बेस का जो रेडियस है वो दे दिया है, ये कितना है, ये वाला लेंथ ये दे दिया है सिक्सटी सेंटीमीटर। ओके ठीक है। अब कह रहा है कि find the rise in the level of water in thirty minutes. तो बताइए ये थर्टी मिनट्स तक एक सेकेंड में मतलब सिक्स मीटर का टोटल वॉल्यूम जितना भी पाइप में होगा वो गिर जा रहा है। तो कह रहा है कि थर्टी मिनट्स में, थर्टी मिनट्स तक यदि गिरता रहे पाइप का पानी इसमें, इस सिलेंडर में, तो कितना ये हाइट रेज होगा। ठीक है, मतलब ये पूछा है कि ये हाइट कितनी होगी, तो हम मान लेते हैं कि एच होगा। ठीक है, थर्टी मिनट्स में मान लीजिए कि एच सेंटीमीटर, इसको सेंटीमीटर में कर लेते हैं, सब हम सेंटीमीटर में कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो इसलिए मान लिया सेंटीमीटर। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा ना पहले कि कितना मतलब लेवल ऑफ वाटर राइज हो रहा है। तो सॉल्यूशन में पहले पहले हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। तो let the rise in the level of water be h centimeter in 30 minutes, in 30 minutes. Okay, अब यहां पर क्या करना है, हमें यही h फाइंड करना है। तो क्या कॉन्सेप्ट है ये समझिए ध्यान से। यहां पर पाइप से पानी गिर रहा है इसमें, तो पाइप में जितना पानी गिर रहा है यदि 30 मिनट्स तक गिरेगा तो जितना ये वॉल्यूम यहां पर एकत्रित होगा, ठीक है, वही हमें निकालना है कि पाइप में कितने लेंथ का पाइप लेंगे कि थर्टी मिनट्स में टोटल इसमें जो वॉल्यूम होगा वो एच मीटर एच सेंटीमीटर जो है कवर कर लेगा, माने एच सेंटीमीटर राइज हो जाएगा। तो सुनिए, अब थोड़ा सा ध्यान समझिएगा। हम पहले निकालेंगे कि एक से, एक सेकेंड में, एक सेकेंड में क्या हो रहा है, सिक्स मीटर, सिक्स मीटर का मतलब सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर लेंथ का पाइप का जो वाटर है वो गिर जा रहा है एक सेकेंड में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि पहले एक सेकेंड में जितना यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जो ये सिलेंड्रिकल जो पाइप है इसमें जो वॉल्यूम ऑफ वाटर होगा वह कितना है हम पहले निकाल लेंगे। मतलब एक सेकेंड में यही तो वाटर गिर जा रहा है इसमें एक सेकेंड में, तो एक सेकेंड में 600 सेंटीमीटर लेंथ का जो पाइप के अंदर जो वाटर है वो गिर जा रहा है एक सेकेंड में, तो वही वॉल्यूम हम पहले निकाल लेंगे। और वो वॉल्यूम निकालने के बाद हम फिर निकालेंगे कि 30 मिनट्स में कितना गिरेगा। अब मैं बताता हूँ आपको कैसे निकालेंगे। तो पहले यहाँ पर मैं निकाल लेता हूँ volume of, volume of water flown out from pipe in thirty, in one second, in one second. देखिए वन सेकेंड का यूज करने का मतलब ये हो गया कि सिक्स, सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर ये लेंथ ऑफ द पाइप मिल गया है, मतलब height of the cylindrical pipe मिल चुका है। तो हम वॉल्यूम निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो यहाँ पर radius of the cylinder cylindrical pipe क्या है, यहाँ पर दे दिया है डायमीटर टू सेंटीमीटर, तो रेडियस निकाल सकते हैं। तो diameter is given two centimetre, so radius is one centimetre. तो यहाँ पर हम यूज कर लेंगे और पाई आर स्क्वायर एच की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पर निकाल ही लेते हैं, क्या मिलेगा twenty two by seven multiplied by R square means one का स्क्वायर, और वन का स्क्वायर मतलब वन ही आएगा, इंटू एच। हाइट कितना लेंगे, height of the cylinder, height of the cylinder मतलब कि एक सेकेंड में कितना लेंथ ऑफ द पाइप हम वाटर जो है गिर जा रहा है इसमें, तो सिक्स सेंटीमीटर लेंगे, सॉरी सिक्स मीटर लेंगे, मतलब कि सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर लेंगे यहाँ पर। तो हम सेंटीमीटर में सब कुछ यूज कर रहे हैं इसीलिए सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर यहाँ पे लिख लेते हैं। अब यहाँ पर हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं तो मिल जाएगा आपको ट्वेंटी टू इंटू सिक्स हंड्रेड, मतलब कि सिक्स टू जा, सिक्स टू जा ट्वेल्व का two one carry over, six to जा twelve and one thirteen, one hundred thirty two और ये जीरो जीरो बढ़ जाएगा अपान सेवन सेंटीमीटर क्यूब। देखिए इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर जो है एक सेकेंड में इसमें गिर जाएगा। तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि एच मीटर ये राइज होने के लिए, मतलब थर्टी मिनट्स तक गिरने में, थर्टी सॉरी थर्टी मिनट्स तक यदि गिरेगा ये वाटर, एक सेकेंड तक गिरा तो इतना वॉल्यूम गिर गया, यदि थर्टी मिनट्स तक ये वाटर इसमें पावर होगा, ठीक है, मतलब गिरेगा, तो कितना वॉल्यूम इसमें गिरेगा वो हम निकाल सकते हैं, है कि नहीं। यदि एक सेकेंड में इतना गिर रहा है तो थर्टी मिनट्स में कितना गिरेगा। तो हम पहले क्या करेंगे कि थर्टी मिनट्स को सेकेंड में कन्वर्ट कर लेंगे। तो अब बताइए यहाँ पर थर्टी मिनट्स को थर्टी मिनट्स बराबर कितना सेकेंड होते हैं। तो थर्टी मिनट्स को पहले चेंज कर लीजिए सेकेंड में, तो उसके लिए थर्टी में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिक्सटी से, है कि नहीं, थर्टी मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटी, तो मिल जाएगा सिक्स थ्री जा एटीन और double zero, eighteen hundred, eighteen hundred क्या हो जाएगा सेकेंड्स। तो थर्टी मिनट्स में होते हैं एटीन हंड्रेड सेकेंड्स। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि अब वन सेकेंड में हमने यहाँ पर फाइंड कर लिया कि वॉल्यूम ऑफ वाटर इतना गिर रहा है इस सिलिंड्रिकल टैंक में, तो बताइए कि एटीन हंड्रेड सेकेंड में कितना गिरेगा। हम लगाएँगे यहाँ पर यूनिटरी मेथड, ठीक है। तो अब यहाँ पर लिखा लेंगे it implies volume of water flown out from the pipe in eighteen hundred, in eighteen hundred second, मतलब कि इन ब्रैकेट लिख देते हैं थर्टी मिनट्स, थर्टी मिनट्स में कितना गिरेगा, तो इज इक्वल टू हो जाएगा थर्टी, यहाँ पर एटीन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेंगे, eighteen hundred multiplied by one three two double zero whole upon seven centimetre cube, ठीक है। अब ये जो वॉल्यूम आया है ना, यही वॉल्यूम जो है टोटल ये वाला है, जहाँ ब्लू कलर से मैंने यहाँ एच हाइट का जो लेवल राइज होकर के जो सिलेंडर में भर जाएगा वह थर्टी मिनट्स में इतना ही तो भरेगा, हमने यही तो माना था। तो थर्टी मिनट्स में यदि इतना वॉल्यूम ऑफ वाटर भरेगा तो यही वॉल्यूम हमने निकाल लिया यहाँ पर ये। तो हम जो है अब लिख सकते हैं it implies volume of water raised in the cylinder, in the cylindrical tank, cylindrical tank equal to हो जाएगा इतना ही, ठीक है। मतलब एटीन हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा क्योंकि कुछ कटेगा इसीलिए हमें इसको अलग अलग लिख रहा हूँ, तो thirteen hundred upon seven centimetre cube. तो वॉल्यूम ऑफ वाटर जो यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट है उसका हम यहाँ पर निकालेंगे तो वो इसके बराबर हो जाएगा, मतलब वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना होगा ये पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ भी लगाएँगे पाई आर स्क्वायर एच बराबर हो जाएगा इतना eighteen hundred multiplied by thirteen hundred whole upon seven. अच्छा थर्टी नहीं है, सॉरी वन थर्टी टू है, ये वन थर्टी टू है, और यहाँ भी जो है मिस्टेक यहाँ पे हो जाएगा one thirty two zero zero. अब क्या करना है कि यहाँ पर पाई की वैल्यू पुट कर दीजिए twenty two by seven into R square. इसका बताइए रेडियस कितना है, सिक्सटी है, तो सिक्सटी का क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे इंटू हाइट तो हमें निकालना ही है, यहाँ पर हमने एच सेंटीमीटर मान लिया था तो यही हाइट निकालनी है आपको, तो ये हो जाएगा eighteen hundred into one hundred thirty two double zero whole upon seven. अब देखिए नीचे नीचे सेवन सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा। अब जो भी यहाँ पर बचा हुआ है उसको सबको ट्रांसपोज कर देंगे तो एच बराबर निकल जाएगा Eighteen hundred multiplied by one one thirteen thousand two hundred divided by twenty two से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर इंटू सिक्सटी स्क्वायर से करेंगे, मतलब कि सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटी। अब क्या कटेगा, देखिए यहाँ पर जीरो जीरो कैंसिल हो गया, दो जीरो, यहाँ दो जीरो। अब यहाँ पर इलेवन से कटेगा, ये इलेवन से कट सकता है, ये इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, और ये कटेगा इलेवन से, इलेवन वन जा इलेवन, एक बच टू बचा ट्वेंटी टू, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ठीक है। टू से कटेगा टू वन जा टू और टू सिक्स जा ट्वेल्व और सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, अब यहाँ सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स थ्री जा एटीन और डबल जीरो यहाँ बचा हुआ है थ्री हंड्रेड। तो कहने का मतलब कि अब एच बराबर आ गया हमारा थ्री हंड्रेड और कुछ नहीं है, सब जगह कट चुका है, केवल बचा है थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड क्या आया, सेंटीमीटर। तो थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर लेवल जो है राइज हो जाएगा। तो थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर को आप लिख सकते हैं थ्री मीटर, क्योंकि हम डिवाइड कर सकते हैं हंड्रेड से, तो थ्री मीटर हो जाएगा लेवल ऑफ राइज। तो hence the rise in the level of water is equal to three hundred centimetre या फिर थ्री मीटर, हम लिख सकते हैं थ्री मीटर। ओके, तो यही आपका आंसर है। Thank you so much for watching, bye.